नमस्कार दोस्तों आज मैं लाल साग यानी चौलाई की कड़ी की रेसिपी लेकर आप सबके बीच आई हूँ तो चलिए बनाना सुरू करते हैं लाल साग की कड़ी तो मैं एक कड़ाई लूँगी और उसमें डालूँगी दो चम्मच सरसो का तेल और तेल गरम होने पे मैं डालूँगी आदा चम्मच जीरा और हरी मिर्ची दो और लैसन को काड़ करके डालूँगी और डालने के बाद में इस तरीके से चलाते हुए थोड़ा सा बून काड़ाने अब मैं आधा चम्मच हल्दी पॉर्डर डालूँगी और हल्दी पॉर्डर हल्का सा भूनूँगी ताकि इसका कच्छा पर निकल जाए अब मैने लाल साग को अच्छे से दो करके बारी काट लिया है तो इस तरीके से देखिए एक दम बारी काटना है और लाल स तरीके से मिक्स करते हुए बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है मिक्स करके अब मैं ढखक करके ठोड़ा स्लो आज पे छोड़ दूंगी पकने के लिए तब तक इधर मैंने एक मिक्सर जार लिया है अब उसमें डालूंगी चार चमच दही और दो चमच बेसन थोड़ा पानी डाल की इसका पेश्ट बना लूँगी अब ये देखे लाल साक थोड़ा थोड़ा मेरा पकनी लगा है अब इस तरीके से चलाते हुए पलट देंगे अब पलटने के बाद में खुब अच्छे से द बेसन है तो बेसन से गुठलियां पड़ जाती है तो इसलिए अच्छे से मिक्स करूंगी अब मैं जार में थोड़ा पानी डाल करके जार को अच्छे से दो करके और फिर पानी वही पानी डाल दूंगी और डालने के बाद में ये देखिए कितना अच्छा सा और अच्छे पकाऊंगी अब मैं एक से ड्र चमाद नमक डालूंगी आप अपने टेस्ट अनुसार नमक डाल सकते हैं तो इस तरीके से नमक डाल के और खुब अच्छे से धक करके पकाना है और इसके बाद में इस तरीके से फिर देखिए चलाते हुए अच्छे से घखेंगे और धखरकी देखिए हमारा कितना बढ़ियां कड़ी बनके रेडी हो रहा है एक कितना कलर लग राई देखने में हो बहुत ही अच्छा टेस्टा आता है यह मैंने बनाकि खाया इस लिए मैंने बूला आप लोक के भी बीछ honor गी डाला थोड़ा सा मैं राई डालूंगी और प्याज डालूंगी लंबे पीसेश में काटके और ये सुखा लाल मिर्च लिया है मैंने और ये कस्मीरी लाज मिर्च पौडर लिया है सबका मैं तड़का तयार करके इस तरीके से तड़का लगा दूंगी और लगाने के कड़ी बन के रेडियो गया है अगर वीडियो पसंद आये तो सस्क्राइब कीजिए